गुरुर् ब्रम्हा, गुरुर् विष्णुहु, गुरुदेवो महेश्वरह, गुरु साक्षात्परब्रम्ह, तस्मै श्री गुरवे नमहौ। अज्ञानति मिरांधस्य, ज्ञानांजनशलाकया, चक्षुरुन्मीलितम्येन, तस्मै श्री गुरवे नमहौ। भगवन्नाम माहात्म्यम् कष्चन वैष्णव गोस्वामी प्रकोष्ठे उपविष्टह अस्ति परमहम्सह तदातदातं त्वंकिम्वदसी मार्गहकह इति अप्रुच्चत् गोस्वामी, महाशय, केवलं नाम एव पर्याप्तं, कली युगे नामनह एव माहात्म्यम् स्वी रामक्रिष्णह आम नामनह माहात्म्यमस्ती इतितु सत्यम् किन्टु अनुरागह नास्तिचेत किम्लभ्यते भगवदर्थं प्राणाह व्याकुलाह भवेयुहु केवलं नामो चारणं कुर्वता कामकांचन योहो मनह स्थाप्यते चेत। भगवत साक्षात कारहा लभ्यतेवा। विष्चिकेन दस्टस्य वेदना केवलं मंत्रेन एव न अपगच्छती। तेनसह करीशस्य धूमह अपि तस्मै दातव्यह भवति। गोस्वामी किन्तु अजामिलह महान पातकी आसीत। परंतु मरन समये नारायन नामकस्वपुत्रस्य नामो चारण मात्रेन एव तस्य उद्धारह अभवत। स्वी रामक्रिष्णह अजामिलह तस्य पूर्वतनेशु जन्मसु भृषं तपह चरितवान स्यात। तस्य अंतिम जन्मनी अपी सह एकदा तपश्चरितवान इती एकत्र उक्तमस्ति। भगवन्नामो चारणेन मनुष्यह एकवारं शुद्धह भवति चेदपी पुनह सह पापकार्य प्रवृत्तह भवेद। मनुष्यस्य मनहा दुर्बलम् ततु पुनह पापकार्यानी न करवानी इती प्रतिग्णाम कर्थुम् न शक्नोती। गंगास्नानेन सरुवानी पापानी अपगच्छन्ती इतीतु सत्यम् किन्तु अपगच्छन्ती चेत्किम् जनाह वदन्ती पापानी सरुवानी गंगातीरस्थ व्रिक्षेशु उपविष्टानी भवन्ती। गंगास्नानम कृत्वा मनुष्यह यदा तीरं प्रत्यागच्छती तदा पापानी सपदी व्रिक्षेभ्यह उत्पत्य पुनह तस्य सकंधम् आरोहंती। तीरे तेन द्वित्र पदस्थापना भ्यंतरे एव तानि पापानी तस्य सकंधम् आरोहंती इती। सरुवे हसंती। अतह एव अहम् वदामी भगवन् आमो चारण मपिकुरुत तेन सह युष्माक मनुरागह तस्मिन भवती इव सह कृपाम करोतू इती तम् प्रार्थयत इती। भगवंतं प्रार्थयत इतस्मिन क्षणिक जीवने धनम कीर्तिही देह सुखं एतेशु आसक्तिही दिने दिने यथा न्यूना भवती तथा अनुग्रहं कुरू इती। यस्य अंतरंगह शुद्धह तेन भगवान प्राप्यते। गोस्वामिनम् अंतरंगह शुद्धह अस्तिचेत केनापि मार्गेन भगवंतं प्राप्तुम् शक्यते। भगवान वैस्नवय ही अपि लभ्यते। शाक्तय ही अपि लभ्यते। वेदान्तवादिभिही अपि लभ्यते। ब्राम्ह भक्तै ही अपि लभ्यते, महम्मदीय ही अपि लभ्यते, इशु मसीह ही अपि लभ्यते यस्य हृत्पूर्वकं मनहा अस्ति तेन निश्चप्रचं सहा लभ्यते